वेलकम बेक टू माई यूटूब चाइनल टेकनिकल सलेंद्र दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने बाले हैं पपजी को लेकर इंडियान कवर्णमेंट के तरब से एक न्यूज आया है जिसमें बताया जा रहा है 275 अप्लिकेशन को बेंड कर दिया गया है जिसमें पपजी का भी नाम आ रहा है तो क्या ये रियल है या फिर फेक नीज है इसके बारे में बात करेंगे और इंडिया में पपजी को बेंड किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा इसके बारे में भी हम जानेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले भाई का भी नाम जालेजिए मेरा नाम है सलेंदर आप देख रहे है टेकनिकल सलेंदर यूटूब चाइनल चाइनल पर पहली वारे चाइनल को सब्सक्राइब किजिए तो दोस्तो जैसा कि आप लोगो पता है उस टाइम पहले ही इन्डियर गवर्मेंट ने टिक टोक के साथ 59 अप्लिकेशन को भी बैन कर दिया लेकिन यहाँ पे कुछ लोग कर क्या रहे थे फिर भी यहाँ पे टिक टोक अप्लिकेशन को यूज कर रहे थे थर्ड पार्टी को बैन कर दिया इसके बात इहाँ पे इन्डियों गवर्मेंट ने टूर सेवंटी फाइफ अप्लिकेशन को भी बैन कर दिया गया है अभी तक इसका लिस्ट नहीं आया है जैसे ही लिस्ट आएंगे तो जैसे आप लोगो को मैं नेक्स वीडियो बना कर दे दूँगा इसम इसमें 275 अप्लिकेशन को बैंड किया है इसमें पप्जी नाम नहीं है। 275 अप्लिकेशन को जिसमें बैंड किया जा सकता है। लेकिन यहांपे कणफरम नहीं किया है। पबजी को भी बैन हो गया है जिस तरह से टिक टोक अप्लिकेशन बैन हुआ है उस तरह से पबजी अभी तक बैन नहीं है लेकिन हो सकता है कि बैन हो जाए जिस तरह से पाकिस्तान में टिक टोक अप्लिकेशन को बैन करने के वार्निंग दे दिया है उसी परकार यहां पे भी पपजी को बेन करने की वार्णिंग मिल रहा है जैसे ही 275 अप्लिकेशन का लिस्ट आता है वैसे ही मैं आपको नेक्स वीडियो बना कर दे दूँगा तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लेज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो दोस्तों मिलते आपको नेक्स वीडियो में